हेलो, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है standard deviation. It is one of the best measure of Dispersion. अगर हमने किसी सीरीज़ का Dispersion कैलकुलेट करना है, वेरिएशन कैलकुलेट करना है, तो उसके लिए जो है standard deviation most of the times जो है वो कंसीडर्ड एज बेस्ट मेजर, और इसके बारे में आज की वीडियो में हम करेंगे। तो standard deviation is the most important and widely used measure of dispersion. Dispersion calculate करने के लिए Standard Deviation जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत समय जो है इसको बहुत सारी जगह जो है इसको इस्तेमाल किया जाता है। मोस्ट वाइडली यूज्ड मेथड जो है Dispersion का अगर हम कहें तो वो Standard Deviation है। It was first used by Karl Pearson in 1893 की इसको जो है वो डेवलप किया था कार्ल पियर्सन ने, उन्होंने जो है इसको 1893 में फर्स्ट टाइम यूज़ किया था। And it is also called as root mean square deviation कि इसका जो कैलकुलेशन का मेथड है उस कैलकुलेशन के मेथड के बेस पर जो है इसका नाम पड़ा हुआ है रूट मीन स्क्वायर डेविएशन। तो इसको हम इस मेथड से भी जानते हैं। तो इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं क्या है। Standard deviation is defined as the square root of the arithmetic mean of squares of the deviations of the values taken from the mean. तो इसको हम यहाँ से पढ़ना शुरू करते हैं। अगर तो देखें तो जो हमारे पास जो है डेविएशन, पहले मीन कैलकुलेट करना है, मीन से डेविएशंस लेने हैं, डेविएशंस का जो आ, आएगा उसका हमने स्क्वायर करना है और जो जो स्क्वायर्ड डेविएशंस हैं उनका अर्थमेटिक मीन निकालना है, फिर जो वैल्यू आएगी उसका स्क्वायर रूट निकालेंगे, that is our standard deviation. तो ऐसा लग रहा है कि जो डेफिनेशन है उससे थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है मेथड, पर ऐसा नहीं है। जब हम इसको करते हैं Formula इसका बहुत ही सिंपल सा है और उस Formula के हेल्प से हम इसको आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। And it is denoted by the small Greek letters, इस ग्रीक लेटर से इसको डिनोट करते हैं और इसको हम जो है वो एज सिग्मा जो है वो रीड करते हैं, सिग्मा इसको बोला जाता है और it denotes standard deviation. तो यहाँ डेफिनेशन से क्लियर है कि इसमें पहले क्या किया जाएगा, मीन के मीन से डेविएशंस लिए जाएंगे। मीन मीन्स अर्थमेटिक मीन से जो है वो हर एक आइटम का डेविएशन लिया जाता है, डेविएशन का स्क्वायर किया जाता है, स्क्वायर्स जो आ जाते हैं उनका अर्थमेटिक मीन निकाला जाता है और उसके बाद जो वैल्यू आती है उसका स्क्वायर रूट निकालते हैं, तो हमारे पास जो है उस सीरीज का Standard Deviation आ जाता है। ठीक है, तो इसके लिए जो Formula है हमारे पास कैलकुलेशन ऑफ Standard Deviation, उसके लिए Formula है हमारे पास under root of sigma x minus x bar square divided by n. तो x माइनस एक्स बार जो है उसको हम स्मॉल x से भी रिप्रेजेंट कर देते हैं कि when the deviations are taken from actual mean, कि जब हम एक्चुअल मीन से डेविएशंस लेते हैं तो उसको हम स्मॉल x से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये Formula हम इस तरह से भी लिख सकते हैं sigma x square divided by n. But यहाँ पर जो ये एक्स स्क्वायर लिखा है, यहाँ पर ये आपका x जो है वो स्मॉल लेटर्स में होना चाहिए और यहाँ ये x माइनस एक्स बार जो है ये कैपिटल लेटर्स में होंगे। तो यानी कि जो वेरिएबल है उसमें से जो है उसका अर्थमेटिक मीन माइनस करने के बाद उसका स्क्वायर लिया, उसका अर्थमेटिक मीन निकालने के लिए उसको नंबर ऑफ आइटम से डिवाइड किया, then उसका स्क्वायर रूट निकाल दिया, जो डेफिनेशन में बताया था आपको। तो इस तरह से हम कैलकुलेशन कर सकते हैं Standard Deviation की। तो जैसे हमने पिछली वीडियोस में बताया था आपको कि जो हम Dispersion कैलकुलेट करते हैं उसमें दो तरह के मेजर्स आ जाते हैं हमारे, एक एब्सोल्यूट मेजर, दूसरा जो है वो रिलेटिव मेजर आ जाते हैं। तो ये जो हमने मेजर कैलकुलेट किया है this is absolute measure, कि अगर जो है मेजरमेंट यूनिट्स जो है वो दोनों यूनिट्स की सेम, दोनों सीरीज की सेम है तब हम इसको यूज कर सकते हैं। बट यूनिट ऑफ मेजरमेंट अगर डिफरेंट हो जाती है तो हमें इसको रेशियो और परसेंटेज की फॉर्म में डिफाइन करना पड़ता है, तब हम जो है उसका रिलेटिव मेजर निकालते हैं और उस रिलेटिव मेजर को हम कहते हैं Coefficient of Standard Deviation। तो Coefficient of Standard Deviation के लिए जो Formula है that is standard deviation divided by mean, की जो आपके Standard Deviation की वैल्यू आएगी उस Standard Deviation की वैल्यू को आपने जो है वो अर्थमेटिक मीन से डिवाइड करना है, तब आपका जो है वो Standard Deviation वो Coefficient of Standard Deviation calculate हो जाएगा, ये जो है वो रिलेटिव मेजर बन जाएगा। तो आज की वीडियो में हम जो है वो कैलकुलेशन करेंगे Standard Deviation की Individual Series में, और बाकी Discrete Series and Continuous Series जो है वो नेक्स्ट वीडियोस में बताया जाएगा आपको। तो calculation of Standard Deviation in case of Individual Series की अगर हमारे पास जो है Individual Series है विदाउट फ्रिक्वेंसीज और हर एक इंडिविजुअल आइटम जो है वो सीरीज की हमारे पास दी हुई है, तो उस केस में जो है वो Standard Deviation कैसे कैलकुलेट किया जाएगा। तो इसमें हमारे पास दो तीन मेथड्स हैं। पहला मेथड है एक्चुअल मीन मेथड, दूसरा है एज्यूम्ड मीन मेथड और तीसरा है method based upon actual data, कि अगर हम जो है वो बिना किसी मीन को लिए ना एज्यूम्ड मीन यूज कर रहे हैं ना एक्चुअल मीन यूज कर रहे हैं, और हम जो है उसके एक्चुअल डाटा के बेस पर भी जो है कैलकुलेशन परफॉर्म कर सकते हैं। तो अगर हमने जो है इसको कैलकुलेट करना है on the basis of actual mean, तो एक्चुअल मीन में जो है Standard Deviation का Formula है Standard Deviation is equal to, ये मैंने सिग्मा का साइन लगाया है और इस सिग्मा के साइन से हम उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, और ये Formula वही है जो भी पिछली वीडियो पिछली स्लाइड में हमने देखा था। This is under root of sigma x minus x bar square divided by n, और इस x माइनस एक्स बार को जो है हम स्मॉल एक्स से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये है तब जब हमने एक्चुअल मीन से डेविएशंस लेने, तो स्मॉल एक्स उसका मतलब है capital X minus x bar, और ये जो साइन है that represents standard deviation and n means number of items, और ये तो आपको पता ही है स्क्वायर रूट का साइन है, तो ये जो डिवाइड करके वैल्यू आएगी उसको आपका उस उस वैल्यू का आपको स्क्वायर रूट निकालना है, आपका Standard Deviation कैलकुलेट हो जाएगा। ठीक है, <coughs> सेकंड जो मेथड है that is based upon assumed mean. Assumed mean की आपने सीरीज में से कोई भी जो है वो एक अपने आप से मान लिया कि ये जो है उस सीरीज का मीन है, तो उसको एज्यूम्ड मीन को हम रिप्रेजेंट करते हैं किससे, ए से, जैसे हमने पीछे जो है मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी में भी किया था। तो एज्यूम्ड मीन मेथड जिसमें जो है हम उसको एज्यूम्ड मीन को ए से रिप्रेजेंट करते हैं, तो उसमें जो Formula है हमारा वो चेंज हो जाता है थोड़ा सा, उसमें हो जाएगा under root of sigma d square divided by n minus sigma d divided by n का स्क्वायर। ठीक है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना, ये दोनों वैल्यूज डिफरेंट हैं, sigma d square and sigma d, और ये जो इसका बाहर स्क्वायर लिखा है, ब्रैकेट के बाहर स्क्वायर लिखा है, और यहाँ सिग्मा डी स्क्वायर लिखा है, तो इसमें जो है कंफ्यूज नहीं होना, पेपर में कंफ्यूजन हो जाती है जब हम इसको क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे होते हैं। तो ये जो डी स्क्वायर है दिस इज डी स्क्वायर, और डी स्क्वायर का जो कॉलम होगा उसका टोटल है सिग्मा डी स्क्वायर। यहाँ पर जो है इसका क्या मतलब है कि पहले आप डी का स्क्वायर निकालेंगे और फिर उस कॉलम का टोटल करेंगे, और यहाँ पर क्या है कि सिग्मा डी को जो है, जो डी वाला कॉलम होगा, डेविएशन वाला कॉलम होगा, उस डेविएशन वाले कॉलम को आप एन से डिवाइड करेंगे, फिर जो वैल्यू आएगी उसका आप स्क्वायर निकालेंगे। ठीक है, जब हम क्वेश्चन करेंगे इसका तो ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, बट इसमें कंफ्यूज नहीं होना, यहाँ कंफ्यूजन थोड़ी सी हो जाती है एग्जाम में कि ये जो दोनों चीज़ें जो है सेम तो नहीं है। तो d जो हमने यहाँ पे यूज़ किया that is x minus a, that means कि हमने जो है वो अर्थमेटिक मीन के डेविएशंस जो है वो एज्यूम्ड मीन से लिए और ये Standard Deviation को रिप्रेजेंट करता है। एन जो है वो यहाँ पर हमारा क्या है, number of items in the series. Then third method that is based upon actual data की हम जो है एक्चुअल डाटा के बेस पे ही कर लेते हैं कि एक्स को ही मान लेते हैं कि एक्स की जगह एक्स को ही ले लेते हैं। तो ये जो Formula बनता है आपका under root of sigma x square divided by n minus square of sigma x divided by n. और इसको अगर हम सॉल्व करते हैं, अगर इसको नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं तो sigma x square divided by n तो वैसे ही रहता है, बट अगर आपको याद हो मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी के टाइम पे हमने Formula किया था sigma x divided by n that is equal to x bar. X bar के लिए क्या Formula था, sigma x divided by n. अगर Individual Series है तो सिग्मा एक्स को अगर हम एन से डिवाइड कर देते हैं तो वो एक्स बार बन जाता है, तो हम इसको एक्स बार स्क्वायर भी लिख सकते हैं। तो ये Formula कई बार हमें यूज़ करना पड़ जाता है कि जब जैसे Incorrect मीन को करेक्ट करना है तो उस टाइम पे इन फॉर्मूलाज की रिक्वायरमेंट हो जाती है। तो इसलिए हमें ये दोनों तीनों फॉर्मूलाज जो है वो याद होने चाहिए। बट इन केस की अगर आपको एग्जाम में कहा जाता है कि you have to calculate standard deviation, तो उसमें आपके पास ऑप्शन है कि आप एक्चुअल मीन से निकालें, एज्यूम्ड मीन से निकालें या एक्चुअल डाटा के बेस पे निकालें। और इन केस की आपको मेंशन किया गया कि आपको एक्चुअल मीन से निकालना है या एज्यूम्ड मीन से निकालना है, तो फिर आपको पर्टिकुलरली जो है उसी मेथड का इस्तेमाल करना पड़ेगा। ठीक है, तो इसमें अगर आप थोड़ा सा याद रखने के लिए देखना चाहें तो d का मतलब जैसे x माइनस ए है, अगर इन केस की आप कहें कि a जो है आपने एज्यूम्ड मीन जो है वो जीरो मान लिया तो क्या होगा, x माइनस जीरो कितना होगा, x ही होगा। तो d की जगह वो x लिख दिया हमने। अगर जो है वो एक्चुअल मीन की एज्यूम्ड मीन की जगह जीरो से डेविएशन लिया जाता है तो x माइनस जीरो एक्स ही आता, तो d की जगह इस यहाँ पर x लिख दिया, बाकी वही सेम Formula रहेगा। तो याद रखने के वो फंडे हैं कि किस तरह से आप उसको याद रख सकते हैं। तो x minus a assumed mean आपने माइनस किया तो वो d बन गया, और x में से जीरो माइनस किया तो वो x ही रह गया। तो यहाँ पर अगर हमें ये वाला Formula याद है तो हम जो है हम कहते हैं कि हमने जो है वो एज्यूम्ड मीन जीरो मान के उसको डेविएशंस लिए, तो हम एक्चुअल डाटा यानी कि x के बेस पर भी उसकी कैलकुलेशन परफॉर्म कर सकते हैं। ठीक है, देन कुछ एग्जांपल्स कर लेते हैं Individual Series के, डिस्क्रीट और कॉन्टिन्यूस का, जैसे मैंने बताया कि आपको नेक्स्ट वीडियोस में बताया जाएगा। तो इसमें क्वेश्चन है हमारे पास, from the following data find the standard deviation using actual mean method. तो एक्चुअल मीन मेथड यहाँ पर मेंशन किया गया है कि हमें जो है वो एक्चुअल मीन से कैलकुलेट करना है, और डाटा हमारे पास है two, four, six, eight, ten and twelve. तो ये जो है आपको देखने से पता लग रहा है कि ये Individual Series है, तो Individual Series का Formula हम कर चुके हैं और हमने जो है इसको एक सीरियल में जो है वो लिख लिया। यहाँ पे जो है एक्स को हमने, और ये आपके पास डाटा दिया हुआ था, इसको हमने टेबल की फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया। अब टेबल की फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया। अब सबसे पहले हमें देखना है कि हमें कैलकुलेट क्या करना है। हमें कैलकुलेट करना है पेपर में Standard Deviation. यहाँ पे तो मैंने सिस्टमेटिक लिखा हुआ है, बट आपको क्या देखना है कि मैं आप बता रहा हूँ वीडियो में कि आप कैसे कैसे करेंगे, क्योंकि यहाँ पे तो पहले से लिखा हुआ है। अगर नोटबुक पेन में सॉल्व किया जाता तो थोड़ा सा समझाने का तरीका अलग हो जाता है, बट यहाँ पर जो है वीडियो में आपको समझाया जा रहा है। तो आप क्या कह रहे हैं कि हमने निकालना है Standard Deviation.
अब जब Standard Deviation निकालना है तो जैसे मैंने आपको पिछली वीडियोस में भी बताया कि जब आपके पास स्टैटिस्टिक्स में कोई भी चीज़ आती है कैलकुलेट करने के लिए, आप सबसे पहले उसी का Formula लिखें। क्या करें, सबसे पहले आप अपने जो है वो उसमें ये वाला Formula लिख लें। तो ये वाला Formula लिखने से हमें क्या है कि हमें पता चल जाएगा कि इस चीज़ को कैलकुलेट करने के लिए जो हमसे पूछी गई है क्वेश्चन में, उसको कैलकुलेट करने के लिए हमें क्या क्या कैलकुलेशंस परफॉर्म करनी पड़ेंगी। तो हमने जो है वो सबसे पहले ये वाला Formula जो है वो, चाहे आप इसको रफ वर्क में लिख लें, अगर आपको लग रहा है कि सीक्वेंस नहीं बन पाएगा तो आप क्या कर सकते हैं कि इसको जो है वो रफ वर्क में लिख सकते हैं, नहीं तो यहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये जो है Standard Deviation, इसका Formula है that is under root of sigma x minus x bar square divided by n. जब हमने इसको किससे निकालना है, एक्चुअल मीन से कैलकुलेट करना है, तो ये Formula है। और इस फॉर्मूले को जो हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, under root of sigma x square divided by n, x minus x bar small x से रिप्रेजेंट कर सकते हैं और स्मॉल एक्स का स्क्वायर डिवाइडेड बाय एन। तो इस तरह से इसको लिखा जा सकता है। बट अब आप देख रहे हैं कि इस फॉर्मूले में एक तो हमें एन चाहिए, एन काउंट कर सकते हैं हम यहाँ पे, एन कितना है one two three four five six, तो एन जो हमारे पास आ गया है जो है नंबर ऑफ आइटम्स जो है वो सिक्स आ गई। Standard Deviation की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है, एक्स की वैल्यू हमें दी हुई है और ये जो है अब बचा हमारे पास एक्स बार, यानी कि सबसे पहले हमें जो है इस फॉर्मूले को कैलकुलेट करने के लिए एक्स दिया हुआ है, एन दिया हुआ है, हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा मीन, अर्थमेटिक मीन। तो अर्थमेटिक मीन Individual Series में अर्थमेटिक मीन के लिए जो Formula है अब आप वो लिखेंगे। तो अर्थमेटिक मीन के लिए Formula बनता है sigma x divided by n. तो arithmetic mean sigma x divided by n, तो यानी कि एन तो हमने काउंट कर लिया था, एन इज सिक्स और सिग्मा एक्स चाहिए यानी कि टोटल ऑफ एक्स। तो अब हमें क्या करना है, हमें जो है टोटल करना है एक्स का, तो two plus four plus six plus eight plus ten plus twelve जो है आपका फोर्टी टू टोटल आ जाएगा। तो सिग्मा एक्स आ गया आपका forty two, n number of items जो है हमने काउंट कर ली थी सिक्स, फोर्टी टू को सिक्स से डिवाइड किया that is equal to seven, ठीक है। तो हमारे पास जो है वो एक्स बार की वैल्यू आ गई। अब इस फॉर्मूले में जो है हमारे पास एक्स भी है, एक्स बार भी है, इसके लिए एन भी है, but x minus x bar, पहले क्या करना है हमें एक्स माइनस एक्स बार जो उसका डिफरेंस आएगा उस डिफरेंस का स्क्वायर, ठीक है, और जो स्क्वायर करके जो कॉलम बनेगा उसका टोटल, यानी कि जो Formula है वो तो हमें याद तो होना ही चाहिए, बट उस फॉर्मूले के साथ साथ हमें पता भी हो कि हमें उसकी कैलकुलेशन कैसे करनी है। तो जहां पे सिग्मा लिखा है, सिग्मा के आगे आपको देखना है कि सिग्मा के आगे क्या लिखा है, तो जो उसके आगे लिखा है उसका टोटल आपने करना है। तो यानी कि x में से x बार को माइनस करना है, डेविएशंस लेने हैं एक्चुअल मीन से, और उसका फिर स्क्वायर करना है, और स्क्वायर करने के बाद जो वैल्यू आएगी उसका टोटल करना है, ठीक है। तो ऐसा कंफ्यूज नहीं कर देना आपने अपने आप को कि जो है sigma x minus x bar जो आया उसका टोटल लो और टोटल का स्क्वायर कर दो, गलत हो जाएगा, ठीक है। कि अगर जो है आप कहें कि जी इसी x माइनस एक्स बार इसका टोटल कर लेते हैं और इसका टोटल का स्क्वायर कर देंगे, नहीं, आपको क्या करना है, पहले जो है वो डेविएशंस लेने हैं, डेविएशंस का स्क्वायर करना है, स्क्वायर्स का फिर जो है वो उसके बाद उसका टोटल किया जाएगा। तो अब हम डेविएशंस ले लेते हैं, और डेविएशंस के लिए जैसे मैंने यहाँ पे भी लिखा था, आपको स्टार्टिंग में बताया था कि जब आप एक्चुअल मीन से डेविएशन लेते हैं तो फिर उसको स्मॉल एक्स से रिप्रेजेंट कर देते हैं। तो ये small x is equal to capital X minus x बार, ठीक है। तो अब इसमें से हमने जो है वो साइन, जैसे हमने Mean Deviation के टाइम पे किया था, साइंस को इग्नोर किया था, तो वो एक अकेला ही ऐसे एक्सेप्शनल मेथड है जिसमें जो है वो हम प्लस माइनस साइन इग्नोर करते हैं। बट यहाँ पर जो है आपने कोई भी साइन इग्नोर नहीं करना है, तो अगर वो डेविएशन माइनस में है तो माइनस, अगर प्लस में आएगा तो प्लस। तो अब क्या करना है, two minus seven, two minus seven, X bar जो है आपका सेवन है, तो two minus seven minus five, four minus seven minus three, six minus seven minus one, eight minus seven one हो गया, ten minus seven three, twelve minus seven five हो गया। अब हमें क्या करना है, इसका स्क्वायर चाहिए। हमें क्या चाहिए, इन डेविएशंस का स्क्वायर चाहिए। अब हमने इस कॉलम का करना है स्क्वायर। तो जब आप स्क्वायर करेंगे तो माइनस वाले भी प्लस में हो जाएंगे और प्लस वाले भी प्लस में रहेंगे। तो माइनस फाइव का स्क्वायर हो गया, five into five twenty five, minus three का square minus three into minus three nine, minus one का square minus one into minus one plus one, one का स्क्वायर वन, थ्री का स्क्वायर नाइन, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। हमें अब इसका टोटल चाहिए। अब हमने इसका टोटल कर लिया और टोटल आ गया सेवेंटी। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है सिग्मा एक्स स्क्वायर, तो एक्स से जैसे मैंने बताया था कि इसको हम स्मॉल एक्स से भी रिप्रेजेंट करते हैं डेविएशंस को, और अगर आप चाहें तो इसको एज it is यहाँ पर भी लिख सकते थे कि x minus x bar square, और यहाँ टोटल में भी आप लिखते हैं sigma x minus x bar square, वैसे भी कर सकते थे, बट हम जो है इसको सिग्मा एक्स स्क्वायर ऐसे भी लिख सकते हैं, स्मॉल एक्स से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, तो हमने जो है स्मॉल एक्स से रिप्रेजेंट कर दिया, स्मॉल एक्स स्क्वायर, और इसका टोटल आ गया sigma x square is equal to seventy. अब जो फॉर्मूले में रिक्वायरमेंट थी sigma x square divided by N, वो हमारे पास दोनों चीजें हैं। तो सिग्मा एक्स स्क्वायर जो है वो आया है सेवेंटी, और जो एन हमने काउंट किया था that was six, तो एन जो है वो सिक्स हो गया। इसका फिर जो है डिवाइड करके जो है आप जब इसका अंडर रूट लेंगे तो फाइनल आपके पास जो है वो थ्री पॉइंट फोर टू आंसर आ जाएगा। ये इस सीरीज का Standard Deviation आ गया। अगर कंपैरिजन करने की बात आती है कि आपको जो है वो Standard Deviation किसी और दूसरी सीरीज के साथ कंपेयर करना है, फॉर एग्जांपल किसी और दूसरी सीरीज के साथ कंपेयर करना है, तो आपने उस सीरीज का Standard Deviation कैलकुलेट किया, उस सीरीज का Standard Deviation आ गया फोर, उस सीरीज का Standard Deviation कितना आ गया, मान लो फोर आ गया, इसका Standard Deviation कितना आया थ्री पॉइंट फोर टू। तो अगर आप कंपेयर करेंगे तो आप क्या कहेंगे, किसमें डेविएशन ज़्यादा है, जिसकी जो है Standard Deviation की वैल्यू ज़्यादा है, जिसमें Standard Deviation ज़्यादा है उसमें डिस्पर्शन, उसमें वेरिएशन जो है वो ज़्यादा है, यानी कि सेकंड सीरीज में वेरिएशन ज़्यादा है। इन केस की दूसरी सीरीज का Standard Deviation जो है वो फोर आया, इसका थ्री पॉइंट फोर टू है। अगर आपसे पूछा जाता है कि कौन सी सीरीज ज़्यादा स्टेबल है तो आप क्या कहेंगे कि इसमें वेरिएशन कम है, that means कि ये वाली सीरीज जो है वो ज़्यादा स्टेबल है। तो इस तरह से कई बार जो है वो एनालिटिकल टाइप में भी आ जाता है कि दो सीरीज दे दी जाती हैं तो उससे पूछा जाता है कि आप बताएं कि कौन सी सीरीज जो है वो ज़्यादा सिमेट्रिकल है, आ, कौन सी सीरीज में जो है वो डेविएशन जो है वो ज़्यादा है, कौन सी में कम है, और कौन सी सीरीज जो है वो ज़्यादा कंसिस्टेंट है। तो अगर मेजर ऑफ डिस्पर, अगर कंसिस्टेंसी देखनी है तो हम देखेंगे कि जो है मेजर ऑफ डिस्पर्शन कम होना चाहिए। अगर हम देख रहे हैं कि हायर डिग्री ऑफ वेरिएशन की जितना ज़्यादा, Dispersion का वैल्यू बढ़ता चला जाएगा, Standard Deviation का वैल्यू बढ़ता चला जाएगा, उतना उस सीरीज में डिस्पर्शन और वेरिएशन ज़्यादा होता है, ठीक है। Then.